गिरफतारी से जुड़ी हुई इस वक्त की सबसे बड़ी खबर मिल रही है जो इन्फोर्मेशन है कुछी देर में यानि साड़े दस बजी का वक्ता है जब सुप्रीम कोट में सुनवाई होनी है कल देर रात भी गया था तब गिरफतारी ना हो इसके लिए गई थी आमादमी कोट में चीफ जस्स ओफ इंडिया की कोट सबसे सामने अगर मेरे कैमरामेन पंकस तोमर दिखा पाए हालनकि दूर है बिलकुल सामने जिसके बाहर आप वकीलों की भारी भीट देख रहे हैं यही कोट नंबर बन है चीफ जस्स ओफ इंडिया डीवाई चंद्रचूड की औ अभी हालनकि CJI अपनी सीट पर नहीं आये हैं तीन जज़िस की बेंच होगी उसके सामने मेंशनिंग की जाएगी और ये रिक्वेस्ट की जाएगी कि इस मामले में तुरंट सुनवाई की जाए क्योंकि ED ने ग्रफतारी कर ली है अब उस ग्रफतारी को यहां पर चैलेंज सुप्रीम कोट ने हाई कोट जाने का निर्देश दिया है क्योंकि हाई कोट के पास भी वही कॉंसिटिशनल पावर होती है अर्विंद केजरिवाल के वकील विकरांत यादाव हमारे साथ विकरांत जो इन्फोमिशन आ रही है वकील पहुंच चुके सुप्रीम कोट देखिए बिल्कुल पंकाईज एडवोकेट एट इस मामले में वरिष्ट अधिवक्ता अभिशेक मनु सिंग्वी अर्विंद केजरिवाल और आम आदमी से जुड़े हुए कई मामलों में पेश हुए हैं वहाँ पर चीफ जसिस ऑफ इंडिया की कोट में जो सुप्रीम कोट के गेट में सबसे पहली कोट है सामने ही आपको दिखाई देगी वहाँ पर वकीलों की भारी भीड भी इस समय लगी हुई है वहाँ पर अभिशेक मनु सिंग्वी अपने टीम के तमाम जूनियर्स के साथ पहुचे हुए हैं सादान फराशाद जो एड़ोकेट और रिकोर्ड है अरविंद केजरिवाल के वह भी यहाँ पर बैठे वे और जैसे ही चीफ जसिस कोट में आएंगे तुरंत मैंशनिंग की जाएगी हमें जो जानकारी मिल रही है कि आम आदमी पारटी की तरफ से अरविंद केजरिवाल की तरफ से अभिशेक मनु सिंग्वी ही जिरह करेंगे वही अदालत के सामने ये कन्विंस करने की कोशिश करेंगे जरा मेरा सवाल सुन लीज़े का विकरान सवाल ये है चुकि आपने आमाद्मी पार्टी को भी कवर किया है सुप्रीम कोट भी आप देखते हैं तो जरा ये बताईए कि ये पहली बार हुआ है कि एक सीम जो है वो इस तरह से उसे एडी ने गिरफतार किया हो तो जेल से सरकार कैसे चलेगी दूसरा क्या एलजी इंटर्वीन कर सकते हैं क्योंकि विशेश सतराज कैंसल कि अस्तागित किया गया है जो अब 27 को होगा कैसे साइन होंगे कैबिनेट कैसे चलेगी और दूसरा ये कि ऐसी उमीद बहुत कम है कि सुप्रीम कोट से कोई बड़ी राहत मिले क्य जो है उसने एडी को आदेश दे दिया कि आप अपना काम करिये गिरफतार किया फिर उसके बाद अरविन केजरिवाल को प्लाणिंगट रहे हैं जो हमारे पास जानकारी है कि अगर एडी ग्रफतार नहीं भी करती तो आज इंप्रिम प्रोटेक्शन के लिए सुप्रीम कोट में मेंशनिंग की जाती लेकिन इस भी चुकी हाई कोट ने कोई रोक नहीं लगाई थी इसलिए इसलिए इडी ने उन्हें ग्रफतार कर लिया और एडी का ये जो काम है इदान बनाता शायद किसी ने कल्पना नहीं कियोगी कि इस तरीके की भी इस्तितिया आईगी कि कोई मुख्यमंत्री जेल में जाएगा और उसके बाद सरकार चलाने के बाद में में भी सोचा जाएगा लेकिन मॉराल्टी का सवार जरूर बनता है मॉराल्टी को लेकर सवा अदेश आता है हम आपके बास वापस लोटेंगे दिल्ली में शराब घोटाला मामले में अर्विन केजिवाल की गिरिफ्तारी के बाद पक्ष और विपक्ष के बीच आरो प्रतरूप का सिल्सला जारी है दौर जारी आम आदमी पार्टी की नेता अर्विन की अजिवाल की राश्ट्रिय नेता को गिरफतार करना एक ऐसे केस में जिसमें दो साल की इन्वेस्टिगेशन के बाद भी एक रुपे की भी रिकावरी आफ प्रोसीड्स आफ क्राइम नहीं हुई है रात को अंधेरे में उनके घर में एडी के लोग घुश जाएं और इस तरीके से उनको गिरफतार करके ले जाएं आज ये बात सच हो गई कि अर्विन के इजडिवाई जो दुनिया को अर्देश को कह रहे थे वो सच था जब आप नौ समन्स का निरादर करते हैं तो आप विवश करते हैं कि एडी आपके घर आए पूश्टाच करें और आपको कस्टोडियल इंटेरोगेशन के लिए ले जाए एक ऐसे केस में गिरफ्तार करना जहां पर आज तक एडी कोर्प्स के सामने कोई भी सुबूत नहीं रख पाई है अनतराइस कोलोनी की जनता दिली में पानी के लिए साफ पानी के लिए तरस्ती तडपती हुई जनता आखिर उसकी हाय तो लगनी थी गिरफ्तारी सुनिश्चित ती जिस प्रकार का उन्होंने रविया अपनाया और कल हाई कोट ने जो गिरफ्तारी पे रोप लगाने से इंकार किया उसके बाद यह इस पश्टा इस रश्टा चार के तार अद्विन केज दिवाल के घर तक जाते है यह भारत के लोगतंत्र के इतिहास में पहली बार हुआ है कि लोगसभा की चुनाव की घोशना के बाद एक नैशनल पार्टी के नैशनल कन्वीनर को गिरफ्तार दिया गया लोगतंत्र के लिए एजंसी इसका मिस्यूज जो है वो शर्मनाक है कोई सवाल जवाब नहीं थे इनके पास इनको सिर्फ अरविंद केजरिवाल को गिरफ्तार करना था क्योंकि सर पर आम चुनाव है भारती जंता पार्टी बड़ी बाते कर रही है मगर अंदर से घबराह तीनों की राजनीती का अंत तियार जेल के अंदर ही होना था कि अरविंद केजरिवाल जी की गिरफ्तारी भारती जंता पार्टी की एक राजनेतिक साजिश है कि इस तरीके की हरकतों से चाहे वो कॉंग्रेस के एकाउंट सीज करने की बात रही हो या जो है इस तरीके से ए के जिम्रदार केवल और केवल मानेनियक मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी स्मयम है। शुप्ति की जनता को न्याय मिला है। यह भष्टाचार करेंगे और आप जवाब नहीं देंगे। और कारवाई में भाग नहीं लेंगे। यह तो नहीं चलेगा न।